आज ये मौका है कि हम अपनी पार्टी का घोशना पत्र आपके सामने रख रहे हैं। आपने देखा होगा कल एक सभा हुई थी दिल्ली में और ये घोशना पत्र देश के सामने रखा गया। इसे हमने न्याए पत्र का नाम दिया है ताकि ये सपश्ट हो कि एक सिर्फ घोशनाओ का कि एक सूची नहीं है जिनें हम चुनाओ के बाद भूल जाएंगे। ये एक संघर्ष की आवाज है इस देश की आवाज है जो आज न्याए मांग रही है। और इसका मतलब क्या है। देखिए आज की परिस्थितिया क्या है। आप मुझसे अच्छी तरे जानते हैं। बेरोजगारी चरम पे है। 45 सालों में इतनी बेरोजगारी नहीं रही जितनी आज है। आपने दस सालों से मोदी जी की सरकार देखी भाजपा की सरकार देखी और अगर आप एक दूसरे से पूछते हैं अडोस-पडोस के घरों में जाते हैं अपने घरों में खुद जांके देखते हैं तो क्या पता चलता है क्या किया इन्होंने बेरोजगारी को हटाने के लिए बड़े बड़े वादे किये थे, बड़ी बड़ी घोशनाएं की थी, एक भी पूरा नहीं किया, आज बेरोजगारी बहुत जादा है और इन्होंने क्या किया, अगनी वीर जैसी स्कीम लाई, जिससे वो बच्चे, वो नौजवान, जो महनत करके, रोज रोज वर्जिस करके टेस्ट लेते हैं सेना में जाने के लिए, उनकी आशाएं तूट गई, पेपर लीक हो रहे हैं हर प्रदेस में, जहां देखिए नौजवान मुश्किल से पढ़ाई कर रहा है, माता पिता कमा कर उसको मुश्किल से लोन लेके, कैसे भी उसकी पढ़ाई करा रहे हैं, उसके गैस सिलिंडर का दाम कम कर लिया, लेकिन इतने सालों से क्या दाम था, इतने सालों से आप क्या देख रहे हैं, आपका अनुभव क्या है, मेरी बेहने जानती हैं, त्योहार आता है, घबराट होती है, कि कैसे खर्चा करेंगे, लिपाई-पताई कैसे कराएंगे, त्योहार के लिए नए कपड़े कैसे खरीदेंगे दुकान जाएंगे क्या खरीद पाएंगे ये परिस्थितियां है किसानों की क्या परिस्थिति है किसान सडक पर अंदोलन करता है प्रधान मंत्री जी उनकी सुनवाई ही नहीं करते GST से मारा जा रहा है हर चीज पर GST लगी जा रही है पेट्रॉल डीजल के दाम आसमान छू रहे हैं और खिसान अपनी मेहनत से अपने बच्चों को पढ़ाता है लिखाता है कोशिच करता है पूरी अपना पसीना बहाता है अपने बेटे को सेना में भेजना चाहता है वहाँ पे भी रुकावट कमाई में भी रुकावट महंगाई बढ़ती जा रही है बेरोजगारी बढ़ती जा रही है और एक अनोखी बात है आपने देखा होगा पिछले पाथ सालों में क्या इन चीजों की यह जो परिस्थितियां हैं आपके, यह जो संघर्ष हैं, क्या इनके बारे में आपको टीवी पे कुछ दिखता है, क्या मीडिया में दिखता है, क्या आखबारों में पढ़ने को मिलता है, कि भाजबपा की सरकार आते ही राजस्तान में चिरंजीवी स्कीम बंद हो गई कि 25 लाग की आपको भीमा मिल रही थी स्वास्त के लिए कॉंग्रेस पार्टी दे रही थी और आज 5 लाग हो गया है क्या ये चीजें आपको पढ़ने को मिलती है क्या इसके बारे में आपको जानकारी मिलती है तो परिस्तिया अतनी खराब है देश में जो गरीब है उसके लिए कोई सुनवाई नहीं उसके लिए कोई आगे का रास्ता ही नहीं है बड़े बड़े उद्योगपती है आपने खुद देखा किसटरे से महलों में रह रहे हैं उनकी शादीया किस तरह से होती है joystick की जितनी भी संपत्य है उनको सौपी जाती है उनके हजारों करोड के जो लोन है वो माफ हो जाते हैं किसान के दस हजार के लोन के लिए किसान आत्मात्या करता है ये परिस्थितियां हैं आज लेकिन आपको जानकारी नहीं मिलती आप टीवी देखते हैं तो अच्छी अच्छी चीज़ें दिखती हैं सिरफ hoarding देखते हैं तो बड़ी बड़ी अच्छी चीजने दिखती हैं क्योंकि सबसे भीशंट जो प्रहार है आज वो आप की जागरुकता पर हो रहा है जन्ता की जागरुकता पर हो रहा है आक्रमन चाहे वो मीडिया की तरफ से हो टीवी की तरफ से हो भाजपा की पूरी जो मशीनरी है उसकी तरफ से हो तो जानकारी आपको मिल नहीं रही है सही जनता सोच रही है कि किसी का तो भला किया होगा अच्छा अच्छा दिख रहा है इस्तिहार टीवी पे दिख रहा है लेकिन असलियत क्या है इसको पहचानने का समय आ गया है आपको सिर्फ यह सुनाई देता है 400 आपको सिर्फ यह सुनाई देता है कि मोदी जी कहां भ्रहमन कर रहे हैं कभी आसमान में हवा में हवाई जहाज में उड़ रहे हैं कभी समुंदर के अंदर जाके नीचे पानी के न यह सिर्फ आपको अपने जीवन में दिख रहा है अपने अनुभव में दिख रहा है सिर्फ आपके संगर्श आप पहचान रहे हैं इस इस देश की सरकार इसको पहचान नहीं रहे हैं आप जानते हैं कि दस सालों में जहां जहां आपको तकलीफ हुई वहां कोई आपकी मदद करने के लिए नहीं आया जितनी भी स्कीमें हैं बड़े बड़े उद्योग पतियों के लिए बनी है यह कहते हैं आपको पांच किलो राशन देंगे लेकिन आपको रोजगार नहीं देंगे आपके बच्चों को अपने पैरों पे खड़े होने का मौका नहीं देंगे तो आपको अब जो समय आ गया है कि आपको जागरुक पन्दा है यह आप बहुत अच्छी तरह समझ लीजिए जब हम न्याय की बात करते हैं हम यह कह रहे हैं यह पहचान कर कह रहे हैं कि आपके जीवन में अन्याय हो रहा है चाहे वो गरीब हो उसकी सुनवाई नहीं है चाहे कमजोर हो उसकी सुनवाई नहीं है मजदूर की सुनवाई नहीं है आर्श्त्री की सुनवाई नहीं है उसकी कहानी कोई नहीं सुनाता आपको कहीं नहीं देखेगा मीडिया में टीवी में और भाजप्पा के नेता आप से ये बाते नहीं करेंगे चाहे ड्राइवर हो, आटो का ड्राइवर हो, चाहे माली हो, चाहे बढ़ाई हो चाहे हस्त कला में कोई काम कर रहा हो इनकी कहानियां आप सुनते नहीं हैं इसलिए हमने अपने जो न्याय पत्र में लिखा है, वो इन्ही की कहानियों के तहट, इन्ही के अनुभव पर लिखा है, आपकी ही आवाज है इस घोषना पत्र में, इस न्याय पत्र में. भाजपा के नेटा, मोदी जी, एक खोकले संसार, एक खोकली दुनिया में रह रहे हैं, गाजे बाजे में, शोहरत में, आपको सिर्फ अच्छा अच्छा दिखता है, बड़ी-बड़ी इवेंट बाजी दिखती है, सच्चाई छुपाने के लिए हैं और जितने भी प्रयास ह हैं, वो सिर्फ सच्चाई छुपाने के लिए हैं, आज पूरे विपक्ष पर हमला है, दो-दो मुख्यमंत्री जेल में हैं, कहते हैं ब्रस्टाचार पर वार हैं, लेकिन सब ब्रस्टाचारी अपनी पार्टी में एक अठा कर रहे हैं, सारी पार्टीों के जितने ब्रस्ट ब्रस्टाचारी हैं, उनको सब नियोता देके, वो निमंत्रन देके ले रहे हैं, और अचानक उनकी पार्टी में जाते ही स्वच्च हो जाते हैं, कोई उनकी बारे में सवाल नहीं उठाता, तो ये बहाना है, ये पूरा बहाना है, कि इनकी दुनिया सक्षम रहे, बड़े रात काम करते हैं, जो रोजगार बनाते हैं, इनके जो गिनेचुने मित्र हैं, उनको सारी संपत्ती सौपी जा रही है, ये उन दूसरे उद्योगपतियों के साथ भी अन्या हैं, तो ये पूरी जो परिस्थितियां हैं देश की इनको समझने की बहुत खास जरूरत है आज आज जो आप वोट डालने जा रहे हैं, वो वोट इस देश के लोकतंत्र को बचाने के लिए जा रहा है, अब ये बात आपने बहुत सुनी होगी और कभी-कभी आप पूछते भी होंगे कि भाई कैसे हमारा लोकतंत्र असुरक्षित कैसे है, तो ये असुरक्षित इसलिए हैं, क्योंकि जितनी भी ऐसी संस्थाने हैं और जो बड़ी-बड़े इंस्टिटूशन्स हैं, जो लोकतंत्र को बचाने के लिए हैं, उनको कमजोर किया गया है, उनका गलत तरह से इस्तिमाल हो रहा है, आज ये नौबत आ गई है कि जनता को EVM पे भी भरोसा नहीं है, जन पत्र है, इसमें हमने कुछ ऐसी घोशनाई की हैं, जो हम चाहते हैं कि जब हमारी सरकार आएगी, हम आपके लिए करके दिखाएंगे, इसका प्रमाण ये है कि हमने प्रदेशों में करके दिखाया है, जिन प्रदेशों में हमारी सरकार रही, उनमें राजस्थान भी था, आपने देखा कि राजस्तान में किस तरह से जो स्कीम लागू करवाई थी। और जैसे मैंने कहा चिरंजीवी जैसी स्कीम है जिससे आपको पूरी तरह से स्वास की सुविधाय मिलती थी। तो हमारे न्याए पत्र में किसानों के लिए पांच गैरंटी हैं। एमेसपी का को हम कानून बनाएंगे। गैरलोट जी ने भी आपको बताया हूँ। स्थाई क्रिशी रिन माफी का आयोग बनेगा। मतलब एक स्थाई आयोग होगा। और आपके जो रिन हैं जो छोटे किसानों के जो रिन हैं जो आपके माफ नहीं होते उसके लिए वहां सुनवाई होगी। फसलों का नुक्सान होने पर 30 दिनों में सीधे बैंक ठाते में भुटान होगा। नई क्रिशी की आयात निर्यात की नीती बनेगी। और क्रिशी में इस्तिमाल जितने भी आप सामान इस्तिमाल करते हैं क्रिशी में वो जी एस्टी से माफ होंगे यह बहुत बड़ी चीज है इससे आपको बहुत रहात मिलेगी मैंने बेरोजगारी की बात की युवाओ के लिए केंद्र में 30 लाग जो खाली पद भरे हैं उन्हें भारी करने का काम हमारी सरकार करेगी हर परिवार में जो पहली नौकरी है वो पक्की मिलेगी और सना तक पास को एक लाग रुपए मिलेंगे ये जो पेपर लीक होते रहते हैं जिससे आपका बहुत नुकसान होता है और पढ़े लिखके बच्चे बेरोजगार बैठे रहते हैं उसके समधान के लिए एक नया कानून बनाया जाएगा सक्ती से जो ऐसे काम कराएंगे सक्ती से उन पर कारवाई होगी और एक जॉब कैलेंडर बनेगा जिसमें जो नुक्ती के जो डेट है जो इंतिहान के डेट है विजल्ट के डेट है वो पहले से बताए जाएंगे जो लोग गिग एकानूमी में काम करते हैं गिग एकानूमी मतलब जैसे शेहरों में आप जो डिलिवरी वाले युवा हैं जो डिलिवरी करते हैं इस तरही की जो नौक्रियां हैं इनको समाजिक सुरक्षा मिलेगी और एक पाँच हजार क्रोर रुपे का फंड बनेगा युवाओं के लिए ताकि युवा जब अपने कारोबार शुरू करना चाहें तो उनको लोन मिलेगा और उनको पैसे दिल्वाए जाएंगे महिलाओं के लिए खास हमने कुछ सोचा है कि हर जो गरीब महिला है उसे साल आना एक लाक रुपे सरकार से मिलेंगे केंद्र में जो नए भरतियां हैं उन में से 50 प्रतिशत महिलाओं को दी जाएंगी आशा अंगनवाडी मिड़े मील वेतन में केंद्र का योगदान दो गुना होगा और हर पंचायत में एक अधिकार मेत्री होगी जो महिलाओं को अपने अधिकारों के बारे में बताएगी कामकाजी महिलाओं के लिए हॉस्टल होने चाहिए देश में काफी नहीं है उनकी जो संख्या है उसको दो गुना किया जाएगा और हर जिले में कम से कम एक ऐसा हॉस्टल होगा आधिवासी भाई बहनों के लिए भी हमने गैरिंटी किया है कि वन अधिकार अधिनियम लागू किया जाएगा और एक स्पेशल बजेट स्पेशल प्लान बनाया जाएगा भूमी अधिगरहन कानून में जो संशोधन किये गए थे वो वापस लिए जाएंगे और राज्यों में पेसा के अनुसार कानून लागू किये जाएंगे जिससे जहां आदिवासियों की आबादी ज्यादा है वे अनुसूचित शेत्र गोशित किये जाएंगे एक साल के अंदर अंदर जितनी भी एफ आरे की क्लेम है उनका निप्टान किया जाएगा और लगूवन उपज जो है उनको भी MSP के दाएरे में लाया जाएगा श्रमिकों के लिए हमने कुछ सोचा है कि उनके स्वास्त के अधिकार की कानूनी गैरेंटी देना चाहते है जाज से इलाज तक पूरी सेहत की देखपाल की सुविधाय उनको मिलनी चाहिए और राश्चनियूंतम मजदूरी 400 रुपे प्रति दिन की गैरेंटी हम करेंगे और शेहरी क्षेत्रों के लिए रोजगार गैरेंटी का कानून लागू होगा जिस तरह से ये कानून गाउं में लागू होता है देखिए ये हम न्याए की गैरेंटी दे रहें आपको हम लोगतंत्र की रक्षा करेंगे हमारे पूरवजों ने इस लोगतंत्र को बनाने के लिए अपना खून बहाया है इसी कॉंग्रेस पार्टी ने जिसके आप मेरे कारिकरता भाई बहन यहां बैठे हैं इसी कॉंग्रेस पार्टी ने इस देश के स्वतंत्रता संग्राम को बनाया और उसमें अपना तमाम नेताओं ने जान दी जीवन दिया और इस देश का निर्मान किया है मैं सिर्फ एक आग्रे करना चाहती हूँ अपने कारिकरता भाई बहनों से और खास तोर से इस देश की जनता से इस देश के एक-एक नाग्रिक से यह मेरा आग्रे है इस चुनाव को आप अपने मुद्दों पर लड़वाईए जो आपके जीवन का अनुभव है वही सत्य है वही सच्चाई है जो आपको दिखाई दे रहा है टीवी पे, इस्तिहारों पे, होडिंग्स पे यह सच्चाई नहीं है जो यह मोदी जी ने इवेंट बाजी बना रखी है गाजा, बाजा, यह सब जो लोग सोचते हैं कि धर्म के नाम पर, जाती के नाम पर या आपका ध्यान कहीं और आकर्शित करके गर्दी पर सुरक्षित रहेंगे उनको सच्चाई दिखाईए क्योंकि जब तक आप अपने अनुभव पर उतर कर अपना वोट नहीं देंगे जब तक आप अपनी सच्चाई, अपने सत्य, अपने अनुभव के अधार पर इस देश के निर्मान को नहीं करवाएंगे तब तक ये हालात बदलेंगे दें और हम ये हालात बदलना चाहते हैं हम आपके हालात बदलना चाहते हैं हम चाहते हैं कि आप अपने पैरों पे खड़े हो कि सब सुविधाएं आपको मिले कि देश की सारी संपत्ती आपके हाथों में जाए इसलिए ये चुनाओ आपका चुनाओ होना चाहिए ये चुनाओ इस देश के लिए होना चाहिए इस देश की धर्ती के लिए, इस देश की मिट्टी के लिए इस देश के लोक तंत्र के लिए इस देश के सम्विधान को बचाने के लिए और मेरा मेरी पूरी उमीद है कि यह सी आधार पर आपका भोट जाएगा तो आप सब को बहुत बहुत धन्यवाद कुछ लंबा मैं बोली अध्याक्ष ची को भी बोलना है आपने बहुत ध्यान से मेरी बातों को सुना इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद मेरे साथ एक बार बोलिए जैहिन